गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमस्कार मित्रों, मैं पंडित Diwwakar Vashisht और आप देख रहे हैं jeevan darpan jyotish। अभी जो मैंने कहा गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा, ये अपने गुरु की आराधना है और हर इंसान का एक गुरु जरूर होता है। और एक गुरु बृहस्पति ग्रह भी हैं जो हर प्राणी की किस्मत कहे जाते हैं। आज का वीडियो गुरु बृहस्पति के बारे में है, क्योंकि ये जो दुनिया है ये पूरी दुनिया किस्मत से लड़ रही है। किसी की किस्मत अच्छी तो किसी की किस्मत बुरी, और जिसकी किस्मत अच्छी है वो धनवान है, उसके शरीर में कोई रोग नहीं है, उसे सारे सुख हैं। लेकिन जिसकी किस्मत अच्छी नहीं है उसके पास धन भी नहीं है, और जो धन आता है वो बेकार की बुरी चीज़ों में चला जाता है। ये सब किस्मत है। हमने इससे पहले जो वीडियो बनाया था वो बुध ग्रह को कैसे ठीक करें इस बारे में था। उस पर बहुत सारे कमेंट आए थे और उसमें से एक कमेंट आया जिसमें कहा गया कि आप गुरु बृहस्पति पर वीडियो बनाएं कि बृहस्पति ग्रह जब खराब हो और शादी विवाह में अड़चने आ रही हों या किसी और चीज़ों में अड़चने आ रही हों तो उस गुरु बृहस्पति ग्रह को कैसे ठीक करें। तो उनके इस कमेंट का जवाब देते हुए ये वीडियो बनाई जा रही है और साथ में ये वीडियो उन सभी के काम आएगी जिनकी कुंडली में गुरु बृहस्पति कमज़ोर हैं या खराब स्थिति में हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए गुरु बृहस्पति है क्या। बहुत सारे लोग जानते होंगे, बहुत से लोग नहीं जानते। गुरु बृहस्पति किस्मत का ग्रह है, क्योंकि गुरु बृहस्पति जिसका अच्छा उसके जीवन में बरकत होती है, उसे बहुत धन लाभ होते हैं, उसे बहुत सुखी जीवन प्राप्त होता है। डिटेल्स में जाएंगे, वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए बस इतना समझ लीजिए कि किस्मत, और किस्मत हर कोई जानता है किस्मत क्या होती है। अब आपने देखा होगा, बड़े मजे की एक बात बताता हूं। आप जब ट्रेन से सफ़र करते हैं और रेलवे स्टेशन पर कहीं आपने देखा होगा कि जिनकी ट्रेन लेट होती है रात्रि के समय, वो लोग प्लेटफॉर्म पे ही अपना बिस्तर लगा के सो जाते हैं। एक व्यक्ति बहुत ज़्यादा फैल फूल के सो रहा होता है जगह लेके, और एक व्यक्ति चुपचाप सुकुड़ के सो रहा होता है। तो जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा फैल फूल के सो रहा होता है उसमें सबसे ज़्यादा यात्रियों की, चलने फिरने वाले लोगों की लातें पड़ती हैं, और जो एक कोने में चुपचाप सुकुड़ के बैठा होता है उसे कोई टच नहीं करता। तो जो जितनी ज़्यादा जगह लेगा उसको उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। गुरु बृहस्पति की कुंडली में सबसे अधिक जगह है।
जन्म कुंडली का दूसरा भाव, जन्म कुंडली का पांचवा भाव, जन्म कुंडली का नवा भाव, जन्म कुंडली का ग्यारहवां घर और बारहवां घर, ये गुरु बृहस्पति के कंट्रोल में आते हैं, इनके अंडर आते हैं। और जब इनके दुश्मन ग्रह इन घरों में बैठ जाएं तो गुरु बृहस्पति पीड़ित हो जाते हैं और किस्मत खराब हो जाती है। इसलिए इस दुनिया में नब्बे परसेंट लोग परेशान हैं किसी न किसी बात से, क्योंकि बृहस्पति कहीं ना कहीं पीड़ित हो ही जाते हैं, कितनी भी कोशिश करिए। अब गुरु बृहस्पति को ठीक करना है, बहुत सारे उपाय हैं, अनेकों उपाय। कौन सा उपाय ऐसा करें जो एकदम सटीक है और रामबाण की तरह काम करे? बहुत से उपाय बहुत से लोगों ने करके भी देख रखे होते हैं, रिजल्ट नहीं आते। क्या करें जिससे परिणाम शुभ हो जाएं और हर कोई कर सके, गरीब भी अमीर भी, क्योंकि कुछ उपाय ऐसे होते हैं जिनको केवल धन के द्वारा ही किया जा सकता है। लेकिन इस वीडियो में ऐसा नहीं है। इसमें जो उपाय दिया जा रहा है ये गरीब और अमीर सबके लिए समान फल देगा और दोनों ही कर सकते हैं। इसे करने से पहले आप ये समझ लीजिए कि हमारे बुजुर्गों ने ही हमें शिक्षा दीक्षा देकर के, संस्कार देकर के उन ग्रहों के उपायों को समझा दिया है, लेकिन आज के इस युग में हम उनकी बातों को भूलते हुए चले जा रहे हैं, इसलिए दुखी हैं, किसी न किसी कारण दुखी हैं। तो क्या पीपल का पेड़, जी हां, पीपल का वृक्ष आपके सभी दुखों का नाश करने की ताकत रखता है, क्योंकि गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, मैं वृक्षों में पीपल हूं। माता लक्ष्मी का वास पीपल वृक्ष में, शुक्र ग्रह का वास पीपल वृक्ष में, भगवान नारायण स्वयं अपने आप को पीपल बताते हैं कि मैं वृक्षों में पीपल हूं। शनिदेव की पूजा करनी हो तो पीपल में कीजिए, गुरु बृहस्पति की पूजा करनी है तो पीपल में कीजिए। बहुत बार देखा गया है जिनके बृहस्पति शुभ नहीं होते और वो बृहस्पतिवार का व्रत करते हैं और केले के पेड़ की पूजा करते हैं तो उन्हें अच्छे फल नहीं मिलते, नुकसान हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े परिवार में होने लगते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा लेकिन जानकारी सटीक मिलेगी, पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा तभी कुछ प्राप्त हो पाएगा। अब अगर आपको बृहस्पति ग्रह को ठीक करना है तो एक बात हमेशा याद रखिएगा कि बृहस्पति बिना शनि को ठीक किए कभी ठीक नहीं हो सकते और शनि बिना बृहस्पति को ठीक किए कभी ठीक नहीं हो सकते। एक दूसरे के पूरक हैं, कैसे ठीक हो जाएंगे? अब जो उपाय मैं बताऊंगा, आपने ये उपाय कर भी रखा होगा और इस उपाय के बारे में आप जानते भी होंगे। आप कहेंगे कौन सी नई बात बता दी, ये तो हम करते ही हैं। लेकिन जब आप पूरी बात सुनोगे तब आपको पता चलेगा कि आप उपाय करते थे पर एक उपाय करते थे, दूसरा नहीं करते थे साथ में, इसलिए उपाय ने फल नहीं दिया। दूसरी बात, उपाय को किया तो थोड़े समय के लिए करके ही छोड़ दिया, फल कैसे मिलेगा? तो उपाय क्या है वो समझिए।
हर गुरुवार को यानी कि बृहस्पतिवार के दिन आपको तांबे का लोटा लेना है, तांबे के लोटे में जल भरना है और उस जल को पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है। लेकिन कैसे? तांबे का लोटा, जल भरा, थोड़ी सी हल्दी पाउडर उसमें डाल दीजिए, पिसी हुई हल्दी मिला दीजिए, रंग पीला हो जाए जल का। अब इस जल को पीपल देवता को अर्पण करिए। इतना काम गुरुवार को करना है, लेकिन यही खत्म नहीं हुई बात, ये आपको प्रत्येक गुरुवार करते चले जाना है। इसी के साथ शनिवार आएगा। जब शनिवार आएगा उस दिन फिर पीपल के वृक्ष पर जाना है और वहां जाकर सूर्य अस्त हो जाने के बाद शनि महाराज का सरसों के तेल का दिया जलाना है पीपल के वृक्ष पर। बात समझ में आई? गुरुवार को जल चढ़ाइए पीला किया हुआ तांबे के लोटे से, और शनिवार को पीपल पर दिया जलाइए सरसों के तेल का सूर्य अस्त होने के बाद। ये दोनों काम मिलाकर के करने हैं, तब आपके बृहस्पति ठीक होंगे और तभी आपके शनि भी साथ में ठीक होने लगेंगे। और जब शनि और बृहस्पति दोनों ठीक हो जाएंगे तो जीवन में ना जितनी बड़ी-बड़ी समस्याएं आपके आ रही हैं, शादी विवाह नहीं हो रहे हैं, कारोबार नहीं चल रहे हैं, घर में रोग घुसे हुए हैं, बच्चे बात नहीं मान रहे हैं, पढ़ाई में शिक्षा में परेशानी आ रही है, मुकदमेबाजी चल रही है, सब में आपको लाभ दिखेगा। फायदा खुद अपनी चमक चमत्कार खुद अपनी आंखों से आप देखोगे, फायदा खुद देखोगे आप अपनी आंखों से, खुद दिखेगा आपको। लेकिन ये दोनों काम आपको एक साथ शुरू करने हैं। अब बात यहां पर आएगी, आप कमेंट करोगे, पूछोगे जिनके बृहस्पति अच्छे हों वो भी कर सकते हैं क्या, जिनके शनि शुभ हों वो भी दिया जला सकते हैं क्या? देखिए, जब आप शनि का दीपक शनि मंदिर में जाके या पीपल के वृक्ष पर जलाते हैं, लेकिन यहां पर आपको शनि मंदिर में नहीं, पीपल के वृक्ष पे ही दिया जलाना है। शनि मंदिर में दिया आपकी इच्छा है जलाने को लेके, लेकिन पीपल के वृक्ष पर अवश्य जलाना है। अब अगर आपकी कुंडली में शनि अच्छे हैं तब भी जलाइए, अच्छे नहीं है तब भी जलाइए, नुकसान नहीं मिलेगा। तेल जो आप चढ़ा देते हैं, तेल का दान कर देते हैं, वो उसमें अच्छे बुरे देखने पड़ेंगे। और पीपल पर जो जल चढ़ाना है आपको बृहस्पति को ठीक करने के लिए, उसमें बृहस्पति आपके शुभ हों या शुभ ना हो, दोनों ही कंडीशन में करिए, फल शुभ ही मिलेगा, अशुभ नहीं मिल सकता, ये ध्यान रखिएगा। इसलिए इसे करिए। अब बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हमारे आसपास तो पीपल का वृक्ष ही नहीं है। ऐसी बहुत सारी जगह हैं जहां पीपल का वृक्ष नहीं मिल पाता, उन्हें क्या करना है? उन्हें भी अपने बृहस्पति को ठीक करना है। तो देखिए, सबसे पहले कोशिश तो यही करिए जो उपाय बताए गए हैं। और यदि आपके साथ ऐसी दिक्कत आ जाए कि पीपल का वृक्ष ही आपको ना मिले, तो फिर आपको बाजार से ये ले लेनी है साबुत हल्दी। जी, साबुत हल्दी, टर्मरिक, ये आपको ले लेनी है। क्या करना है, एक लेनी है साबुत, कहीं से टूटी फूटी ना हो। गुरुवार के दिन अपने पॉकेट में रख लीजिए, ऊपर की पॉकेट में रख लीजिए। ऊपर ना रख सकें तो पैंट की पॉकेट में दाएं बाएं रख लीजिए। बस पॉकेट में एक हल्दी की गांठ रख लो। बृहस्पति शुभ हो या अशुभ हो कोई विचार मत करना, कुंडली हो ना हो कोई विचार मत करना, केवल पॉकेट में ये रख लेना। बृहस्पति का शुभ फल ही मिलेगा आपको और ये चमत्कार एक हफ्ते में दिखना शुरू हो जाएगा अपनी आंखों से आपको। जो पीपल पर जल चढ़ा रहे हैं उन्हें भी रख लेनी चाहिए। जादू ही उपाय है। बड़े बड़े अनुष्ठान, बड़े बड़ी पूजाएं, बड़े बड़े रत्न जहां काम नहीं आ पाते वहां छोटे छोटे उपाय काम आ जाते हैं। कितने पैसे की चीज? दो रुपए की आती है। एक लेंगे तो दो या तीन रुपए की आएगी। चमत्कार जिंदगी में भर देगी। करके देखिए, आनंद आ जाएगा। और दोस्तों, आपका कोई सवाल है कमेंट में लिख दीजिए, वीडियो बनाकर समझाऊंगा आपको। अच्छा लगा है वीडियो, यहां तक आए हैं वीडियो को देखते हुए, तो कमेंट में जाकर के ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए और ऐसी ही जानकारी देता रहूंगा, हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।